रेलवे मंत्री अपने प्रचार में व्यस्त हैं, वो देखते हैं कैसे रेल मंत्री की जगा में रील मंत्री बन जाओ, इंस्टरग्राम रील्स बनाओ और अपनी वाभी वाल लूटूँ इसका बजट है मुझे तो लगता है उसका 30% तो इनकी प्रचार में ही जाता है, देश का दुरभाग्य है कि ऐसे रेलवे मिनिस्टर हैं जहां पर कोई अकाउंटबिलिटी नहीं ही जाती है, जो पैसेंजर ट्रेंज हैं वो घटती जा रहे हैं, जो बोगीज हैं वो कम होते जा रहे हैं, रिजर्व सीट पे अन्रिजर्व लोग भर भर कर जाते हैं, बिहार, उत्तर प्रदेश, जारखन, छतीस गड़ से जो ट्रेने चलती हैं, निकलती हैं, आपको उनका हाल देखना चाहिए, लोग टॉलिट में बैट बैट कर जा रहे हैं, पर इनको किसी तरीके से इनको किसी तरीके की शर्म नहीं महसूस हो रही है, या यह नहीं गलानी महसूस हो रहा है कि इस पर कोई कारवाई होनी चाहिए, कोई फीडबैक अच्छे मन से दे तो उसको नकार दिया जाता है, आज सीनियर सिटिजन डिसकाउंट आपने ख़तम कर दिया है, पैसंजर आपने डाइनामिक कर दिया है, तो कोई अगर लास्ट मेर टिकेट भी खरीटा है, उसकी टिकेट वोड़ बी ऐस एक्सपेंसिव एस रेलवे ऐर तो आपने कोई सुविधा नहीं दी, कहीं आप किसी की बाइक में बैट कर जा रहे हैं, कभी आटो में बैट कर जा रहे हैं, कभी इंजिन के नीचे जा रहे हैं, चेक करने जा रहे हैं, क्या चेक कर रहे हैं, जब हाथसा हो चुका, कब तक देश की जनता ये सहेगी, कब तक देश की जनता प्रधान मंत्री से ये उमीद रखेगी, कि प्रधान मंत्री जी, आपके कैबिनेट में ऐसे मंत्री बैटे ह जो काम नहीं कर पा रहे हैं, जिनको जिम्मेदारी तो बहुत सारी है, इतनी सारे उनको पॉर्टफोलियो दियो हैं, बर्गर, सैन्वीच, मोजीटो, मिल्च शेक और भी कई स्वादिस्ट वेंजन, अगर आपको एक ही छट के नीचे मिले, वो भी हाइजियोनिक एटमसफेर में, तो फिर बात ही क्या, अब ये सभी लजीस डिशेज आपको कहीं और नहीं, बलकि मांगो के टेस्टी बाइट्स रेस्टोरेंट में मिलेगा, इन सभी स्वादिस टेस्ट को आपके दस्तर खान में परोसने के लिए, चेपा पूल राजवारा के ठिक बगल, दो हॉरिजन मॉल में टेस्टी बाइट्स रेस्टोरेंट खुल चुका, टेस्टी बाइट्स में पीजा, बर्गर, फ्रेंच फ आज ही अपने परिवार और दोस्तों संग जाएं टेस्टी बाइट्स